अस्सलाम वालेकुम children, how are you all? Hope you all are fine and doing very well. आज की क्लास में हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं, जो टॉपिक आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है value of clean drinking water. मतलब हम पीने के पानी को साफ़ करने की जो अहमियत है उसको हम डिस्कस करेंगे। साफ़ पानी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। बेसिकली पानी पीना जो है, पानी हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है because water is life, पानी ज़िंदगी है। Our bodies consist of 60% of water. इसके अलावा हमारी बॉडी में जो ब्लड होता है, ठीक है, वो जो फ्लो करता है हमारी पूरी बॉडी पार्ट्स तक जाता है, हमारी पूरी बॉडी को ऑक्सीजन और फूड प्रोवाइड करता है। Blood is made up of 90% of water, ठीक है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं पानी जो है वो कितना ज़्यादा अहमियत का हामिल है। अगर ब्लड में water नहीं होगा तो ब्लड की जो कंसिस्टेंसी होगी वो थिक हो जाएगी और इस तरह से हमारी सेहत को बहुत सारे मसले हो सकते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपर क्वांटिटी water की वो हमें लेनी चाहिए, ठीक है जी। इसके अलावा अगर हम पोल्यूटेड water कंज्यूम करेंगे, अगर हम गंदा पानी कंज्यूम करेंगे, क्योंकि वो बहुत इन्फेक्टेड होता है जर्म से, ठीक है, अगर हम उसको कंज्यूम करेंगे तो बहुत सारी डिजीज़ का शिकार हो सकते हैं, जैसे कोलरा, हेपाटाइटिस, इस तरह से। कोलरा कहते हैं हैज़ा को। गंदा पानी पीने से कोलरा हो सकता है, हेपाटाइटिस हो सकता है। इसके अलावा बहुत सारी और डिजीज़ हैं जो हमें पोल्यूटेड water से हो सकती हैं, because polluted water is infected with the germs, उसके अंदर उन बीमारियों के जर्म्स होते हैं। दुनिया में ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को वर्ल्ड water डे सेलिब्रेट किया जाता है ताकि पूरी दुनिया में जो water वेस्टेज है उसके ख़िलाफ़ अवेयरनेस जो है वो फैलाई जा सके, ताकि पानी के ज़िया को रोका जा सके। तो अब हम डिस्कस करेंगे फैक्टर्स पोल्यूटिंग water को, मतलब वो वाले फैक्टर्स जो पानी को गंदा करते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं, the first factor is air. Air is a mixture of many gases, particles and dirt, ठीक है। हवा में क्या क्या हो सकता है, इसमें गैसेस होती हैं, उसमें डर्ट पार्टिकल्स होते हैं, ये चीज़ें रेन water के साथ मिक्स होती हैं। यही रेन जब ज़मीन पे आती है तो water बॉडीज़ के साथ जो है वो मिक्सअप हो जाती है। Water bodies like river, like canal, lakes, ठीक है जी, जहाँ से दूसरे जो ऑर्गेनिजम्स हैं या ज़िंदा चीज़ें हैं जो water कंज्यूम करती हैं, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो पानी को पोल्यूट कर देती हैं, गंदा कर देती हैं। The second one is the poisonous water coming from the home, from the industries, ये जो है वो भी water को पोल्यूट कर देता है। थर्ड वन में आ जाए फर्टिलाइज़र्स होते हैं, इंसेक्टिसाइड्स होते हैं और इसके अलावा जो गार्बेज होता है, ये सारी की सारी चीज़ें मिलके water को पोल्यूट कर देती हैं।
Now we are going to discuss make water clean and suitable for drinking. Like हम अपने पानी को किस तरह से क्लीन कर सकते हैं और अपने पीने के काबिल बना सकते हैं। बेसिकली दो बेसिक वेज हैं जिनको यूज़ किया जाता है पानी को क्लीन करने के लिए, ताकि पानी को साफ़ किया जा सके तमाम किस्म के जर्म से और उन तमाम पोल्यूटेंट से जो पानी के अंदर मौजूद होते हैं। The first one is boiling and the second one is filtration. सबसे पहले आ जाते हैं बॉइलिंग पे। Heat the water until it reaches its boiling point. ठीक है, water को तब तक हीट करना है अनटिल कि वो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंच जाए और उबलना शुरू हो जाए। जैसे ही water बॉयल होना शुरू हो जाए तो आपने 5 टू 10 मिनट उसको बॉयल होने देना है। ठीक है, अब इससे क्या होता है, 5 टू 10 मिनट अगर हम उसको बॉयल होने देंगे तो पानी में मौजूद तमाम जो जर्म्स हैं वो किल हो जाएंगे और आपका जो water है वो ड्रिंकिंग के लिए सूटेबल हो जाएगा। तमाम के तमाम जर्म जो हैं वो पानी की बेस में आहिस्ता आहिस्ता सेटल होना शुरू हो जाएंगे। Then you will stain the clean water from the outer surface. ठीक है, उसके बाद आपने क्लीनर water है उसको सेपरेट कर लेना है। The second one is filtration. Filtration की एक बहुत मैं छोटी सी आपको एग्जांपल दूंगी। फिल्ट्रेशन बेसिकली होती क्या है, जैसे आप चाय पीते हैं, चाय बनाते हो तो आप क्या करते हो, चाय बनाने के बाद हम स्टेनर रखते हैं कप के ऊपर और उसको स्टेन करते हैं, ठीक है, सीव से, लाइक जिसको आप पोनी भी बोलते हो Urdu में। जब हम चाय को वो छाननी से स्टेन करते हैं तो क्या होता है, जो चाय के पत्ते होते हैं वो स्टेनर के ऊपर रह जाते हैं और जो क्लीन चाय होती है वो आपके कप में चली जाती है। बेसिकली यही प्रोसेस है जो फिल्ट्रेशन में यूज़ होता है। Filtration is the process by which we filter the water with the filter paper and separate the particles present in the water and the clean water. ठीक है, फिल्ट्रेशन एक ऐसा तरीकाकार है जिसमें हम फिल्टर पेपर को यूज़ करते हुए क्या करते हैं, पानी को फिल्टर पेपर के अंदर से गुजारते हैं। जो पार्टिकल्स मौजूद होते हैं वो फिल्टर पेपर को क्रॉस नहीं कर सकते, इसीलिए वो फिल्टर पेपर के ऊपर रह जाते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप पानी को सूटेबल बना सकते हैं अपने पीने के पर्पस के लिए। तो बच्चों, आज के लेसन में हमने value of clean drinking water को सीखा कि हमारे लिए जो है वो पानी को क्लीन करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमने वो वाले फैक्टर्स पढ़े जो पानी को पोल्यूट करते हैं और इसके बाद हमने वो तरीकाकार पढ़े कि हम किन तरीकों को अपना के water को क्लीन कर सकते हैं। उम्मीद है आज का लेसन आपको समझ आया होगा। मज़ीद अंडरस्टैंडिंग के लिए अपनी बुक से हेल्प लीजिए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।